यहाँ पे जो है ये चुकंदर का गुड़ है और ये गाजर का गुड़ है और उसमें ड्राई फ्रूट्स, तिल, मूंगफली, बादाम, काजू वगैरह का वो गुड़ है। जितने ड्राई फ्रूट हैं उतनी वैरायटी का हमारा गुड़ वो बन बन जाता है। वेजिटेबल एंड फ्रूट्स में हमारा गुड़ आता है। अमरूद का गुड़ हम बनाते हैं, आंवले का गुड़ बनाते हैं, गाजर है, चुकंदर है, लौकी है, इस तरह का गुड़ बनाते हैं। सब गांव के स्तर से लेकर के और विदेशों तक जाता है। दुनिया के जितने देश हैं कहीं ना कहीं कम या अधिक मात्रा में गुड़ पहुंचा है। सब मिला करके तकरीबन करोड़ों रुपए का तो टर्नओवर हो ही जाता है।
जैविक के जो ओरिजिनल जो गुड़ बनता है यहाँ पे बनता है, नहीं तो सब जगह केमिकल लगा के बनाया जाता है।
यहाँ पे बिना दवाई का गुड़ मिला जी, जैविक गुड़ है, इससे स्वास्थ्य में कोई दिक्कत नहीं आती खाने से।
आपने तमाम तरीके का गुड़ खाया होगा, गुड़ की पट्टी खाई होगी, लेकिन क्या कभी आंवले का गुड़, गाजर का गुड़, चुकंदर का गुड़, इस तरह की चीज़ों का या सब्जियों का गुड़ भी खाया है? अगर नहीं तो आज हम आपको ऐसी जगह लेके पहुंचे हैं जहां पर आपको ये सभी तरह का गुड़ मिलेगा। हम पहुंचे हैं Meerut के भामौरी गांव में सुनील जी के यहाँ। वैसे तो इनका नाम सुनील कुमार है, लेकिन इन्हें लोग सुनील फौजी गुड़ वाले के नाम से भी जानते हैं। सुनील जी, ये बताइए कि ये रंग बिरंगा गुड़, कौन कौन सा गुड़ इस समय यहाँ तैयार हमें दिख रहा है?
यहाँ पे जो है ये चुकंदर का गुड़ है जो अभी बना है, बिल्कुल गर्मा गर्म है, और ये गाजर का गुड़ है और उसमें ड्राई फ्रूट्स, तिल, मूंगफली, बादाम, काजू वगैरह का वो गुड़ है। और बाकी जो है गुड़ हमारे जो है अभी बनेंगे, जो बनने वाले हैं, और उसमें जो है हमारा सहजन का, यानी कि जिसे मोरिंगा कहते हैं, उसके औषधि वैल्यू सभी जानते हैं, और हल्दी का, आंवले का और अलसी का, इसमें और बहुत सारी वैरायटी हैं ऐसी जो यहाँ पे।
गिना दीजिए जितनी अभी आपको याद आ रही हो।
अच्छा, वैसे तो 21-22 वैरायटी तो हम खुद ही बनाते हैं रिजर्व में ही, उसकी डिमांड आती रहती है रेगुलर। और बाकी जो
कौन कौन सी? उसमें फल और सब्जियां गिना दें आप।
हाँ, उसमें हमारे उसमें हमारी जो है चार वर्ग का गुड़ है। एक तो ड्राई फ्रूट्स में, ड्राई फ्रूट्स में हमारे बहुत सारे कई लेवल हैं ड्राई फ्रूट्स के, जैसे आपका काजू बादाम का, पिस्ते वगैरह का गुड़, और दूसरा जो है तिल मूंगफली वगैरह का गुड़। उसमें जो मतलब जित, जितने ड्राई फ्रूट हैं उतनी वैरायटी का हमारा गुड़ वो बन बन जाता है। फिर जो है वेजिटेबल एंड फ्रूट्स में हमारा गुड़ आता है। उसमें फ्रूट्स में हमारा अमरूद का गुड़ हम बनाते हैं और इसका आंवले का गुड़ बनाते हैं। और इसमें फिर वेजिटेबल में हमारा जैसे कि गाजर है, चुकंदर है, लौकी है, इस तरह का गुड़ बनाते हैं, जामुन का गुड़ बनाते हैं। और साथ में जो है हमारे बहुत सारे औषधीय गुड़ हैं जिसमें हम तिरकुटा, सौंठ, सौंफ, अजवाइन और बहुत सारे पीपल, इन सब चीज़ों का मिला करके कॉम्बिनेशन बनाया जाता है आयुर्वेदिक फार्मूले के हिसाब से, जो हमें ऋतु के हिसाब से और सेहत के जो हार्मोनल डिसऑर्डर्स हैं उनके हिसाब से जो है गुड़ बनाया जाता है।
कहाँ तक जाता है ये गुड़ आपके यहाँ से?
सब गांव के स्तर से लेकर के और विदेशों तक जाता है। विदेशों में हमारा कितनी बार अमेरिका गया, वाशिंगटन गया, और अभी भी लेटेस्ट कल भी इंग्लैंड और अमेरिका वाशिंगटन गुड़ गया है।
और आपका जो है इजराइल भी गया, हंगरी भी गया और जितने जापान गया। अब मैं जित क्या बोलूँ कि रजिस्टर इसमें रिकॉर्ड है कि तकरीबन दुनिया के जितने देश हैं कहीं ना कहीं कम या अधिक मात्रा में गुड़ पहुँचा है।
तो ये बताइए, एक फौजी की ये गुड़ वाली यात्रा कैसे शुरू हुई, ये कैसे आइडिया आया कि हमें इस तरह का गुड़ बनाना है?
जब मैं सेना में था 2017 तक, एक जनवरी 2018 को मैं सेना से सेवानिवृत्त हुआ और यहाँ पे वही सेना का कार्य, सुरक्षा का, देश को सुरक्षा का कार्य हमने खाद्य सुरक्षा के आधार पर हमने शुरू किया। और ये जो हमने प्राकृतिक खेती की, मिशन प्राकृतिक खेती का था।
खेती आपने ऐसे शुरू की तो क्या क्या खेती में आप करते थे, कितनी बड़ी खेती थी?
शुरुआत में मेरी एक हेक्टेयर की खेती थी, लेकिन हाँ ढाई एकड़ खेती थी और अभी तकरीबन जो है पिछहत्तर एकड़ के करीब हम कर रहे हैं।
यानी ढाई एकड़ का। ये छः साल के अंदर, सात साल के अंदर?
हाँ, सात साल के अंदर ही, क्योंकि इसके इतने अच्छे रिजल्ट आए और लोगों ने इसका हाथों हाथ इस कार्यक्रम को लिया।
ये जो आपने बताया पचहत्तर एकड़, इसमें आपकी अपनी कितनी लैंड है अभी?
मेरे मेरी खुद की जो है पच पाँच एकड़ है।
मतलब दुगनी हो गई पहले से, इसी गुड़ की देन है।
हाँ, पहले से हाँ, गुड़ की है, क्योंकि मिठास तो मिठास ही है, सब लोगों को खींचती है।
तो ये बताइए कि उस पर क्या खेती करते हैं आप?
हम जो है उसमें रिंग पिट मेथड से या ट्रंच विधि से और मल्टी लेयर हमारा फार्म है, उसमें ऊपर पेड़ हैं, नीचे फिर पौधे हैं, उसके नीचे जो है हर्ब्स और सब्स यानी कि झाड़ियाँ और नुमा पेड़ हैं और फिर हमारे क्रीपर क्लिम्बर्स और हमारे जो मेन है ये गन्ना है। और गन्ने के साथ में जैसे सरसों, मेथी और आपका दलहन, तिलहन, ये सारी चीज़ें हम उगाते हैं।
बागवानी भी दिख रही थी।
हाँ, बागवानी में तो वो मल्टी लेयर में आ गया। मल्टी लेयर के जितने भी हमारे जैसे आंवला के पौधे हैं और नींबू के पौधे हैं, बाग हैं, हमारे पास तकरीबन पैंतीस तरह के फ्रूट के पौधे हैं, क्योंकि उसमें सेब भी है जो हमने ला के लगाए और गब्बू गोसा है और लोकाट है, आलू बुखारा है, आम है, अमरूद है।
मैंने कहा पचहत्तर एकड़ की भूमि हो गई आपके साथ जो दस ग्यारह किसान जुड़े उन्हें लेके, तो ये जितना गन्ना होता है इसे क्या बाहर बेचते हैं या सारा गुड़ बनता है?
बाहर बेचने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बल्कि वो डिमांड ज़्यादा ही है। अभी हम और किसानों को जोड़ रहे हैं और जुड़ भी गए हैं, लेकिन जब पूर्णतः ऑर्गेनिक हो जाएंगे, प्राकृतिक हो जाएंगे, क्योंकि सरकार का टर्म्स है कि तीन साल में हमारी ऑर्गेनिक खेती होती है। तो हाँ, इसका सभी का गुड़, शक्कर, खांड, राब, सिरका वगैरह ये सब चीज़ें बनती हैं।
तो ये सारा गुड़ बनता है इसका? अभी जब हम आए थे यहाँ पे तो हमने एक चीज़ देखी, ये आपने यज्ञ की बात भी की, यज्ञ कर रहे थे आप बिल्कुल बाहर अपने खेतों के पास में, और ये जो प्लांट, ये यूनिट है गुड़ बनाने।
हाँ, जो हमारी ये फार्म है इसका नाम है वैदिक जैविक कृषि उद्योग। और वैदिक जैविक कृषि उद्योग है तो हम वेद आधारित खेती करते हैं और वेद वैदिक जो खेती है वो यज्ञ से ही शुरुआत होती है।
गुड़ में इतनी जो वैरायटी है, ये आइडिया कहाँ से आया? पहले तो साधारण गुड़ ही बनाते रहे होंगे या शुरुआत से ही ये बना रहे हैं?
नहीं, शुरुआत में एक दो लोटी हमने ऐसा बनाया था और आइडिया हमारी परंपराओं में ही है।
कोई ऐसे नहीं कि विशेष कोई माइंड की वो उपज है। ऐसा है कि हमारे यहाँ मिठाई खाने की आदत तो हमारी संस्कृति में है ही, और अब खाने लगे थे चीनी और चीनी से बनी हुई मिठाइयाँ, लेकिन उसका जो क्या रिजल्ट है सामने, वो डायबिटीज़ और बहुत सारी चीज़ें इस तरह की आ रही हैं, क्योंकि चीनी में अक्सर ये देखा गया है कि बहुत सारे केमिकलों से वो रिफाइन होती है और तब जा कर के चीनी तैयार होती है। हाँ तो हमने इन समस्याओं के सॉल्यूशन पर काम किया। हाँ तो जब देखा कि ये चीज़ें गुड़ में पहले बनती थी तो हमने भी ये बनानी शुरू करी। जब अपना ही प्लांट था, अपने लोग थे, एक्सपर्ट थोड़े जानते भी थे, तो शुरुआत में बिगड़ा भी कि इसको कैसे, इसको टेक्सचर इसका सही आए, शेप साइज़ सही आए, और जो सेहत के लिए जो फार्मूला है वो बनाना है, उसके लिए हमने काफ़ी इसमें रिसर्च करी, वेदों में पढ़ा और लोगों से सुना, देखा, उनको समझा और यहाँ पर बना कर के देखा, तब उसके रिजल्ट अच्छे आए, तो अब बन रहा है।
सबसे पहले शुरुआत किन सब्जियों से की?
हमने सबसे पहले लौकी से शुरुआत की थी, क्योंकि लौकी हमारे खेत में बहुत होता है और गाजर बहुत होती है। फिर बाद में जो है चुकंदर का किया, जामुन का भी किया, और अमरूद हमारे यहाँ पैंतीस पेड़ हैं। हमने सोचा कि अमरूदों का क्यों ना बना करके देखा जाए, हाँ तो वो भी बना करके देखा। तो ईश्वर की कृपा ये रही, और जो हमारा स्टाफ है सब ईश्वर प्रेरणा से चलता है, यहाँ किसी को कोई ऑर्डर या वो देने की ज़रूरत नहीं पड़ती, तो उन सब का जो भी अनुभव इसमें काम आया।
चुनौतियाँ क्या रही? एक नया प्रयोग था, लोगों के लिए एक नई चीज़ थी।
चुनौ चुनौतियाँ ये रही सबसे पहले तो कि जैसा मैं सेना से भी था और अच्छी सर्विस में था, प्रेस्टीजियस जॉब थी मेरी और पढ़ाई भी अच्छी किया हुआ था, तो सब लोगों को ये था कि ये कोई जॉब कर ले अच्छी या वहाँ से अपना अभी ना आए। तो सबसे पहले तो इन सबको समझाना और ये बताना कि नहीं, ये और भी ज़्यादा प्रेस्टीजियस जॉब है, साथ में जो है इसकी ज़रूरत है, और अगर आगे जीना है तो इस तरह से प्राकृतिक खेती को अपनाना ही पड़ेगा। तो ये समझाने का थोड़ा सा कार्य टेढ़ा था, लेकिन जब हमने करना शुरू कर दिया, क्योंकि मैं तो फौजी हूँ, हमने तो जो सोच लिया वो करना ही है, और साथ में सपोर्ट ये भी रही कि जनता के टैक्स जो पैसा मिलता है पेंशन के रूप में, वो मैंने जनता के लिए ही लगाने का अपना पूरा मन पहले ही बना लिया था कि करेंगे ऐसे ही। हाँ तो एक बैकग्राउंड मजबूत था, तो हटे नहीं। और फिर लोग जो है, जब लोगों ने खाया, इसके रिजल्ट देखे अपने बच्चों के ऊपर, अपने ऊपर, लोगों की डायबिटीज़ ठीक हुई है, लोगों का जो है जो इसका जो खून की कमी है, एनीमिया, एनीमिया के लोग केस ठीक हुए हैं। लोग इतनी जल्दी मेरे साथ जुड़ गए, जो एक आज से छः साल पहले जुड़ा था उसका पूरा परिवार आज यहाँ पर जुड़ा हुआ है। तो मैं यही अपने लिए, अपने मतलब हमारी प्रामाणिकता यही है कि जो एक सिंगल आदमी जुड़ा, सिंगल फैमिली जुड़ी और उसने अपने पूरे रिश्तेदार तक, मित्रों तक यहाँ जोड़े, हाँ तो यही प्रामाणिकता है सबसे बड़ी। और फिर हाँ, इस गुड़ का तकरीबन बेस रेट जो है हमारे यहाँ पे सौ रुपये किलो है।
क्या रेट रहता है इस गुड़ का? कितने तक का गुड़ बना चुके हैं?
ये तो कितने तक का बन चुका, एक बार तो हमने पाँच लाख रुपए का सामान जो है एक ही चाशनी में डाला था, तो तकरीबन जो है ढाई से तीन हज़ार रुपये किलो तक करीब वो बैठ रहा था।
गुड़ के कारोबार से लगभग कितना टर्नओवर हो जाता होगा?
टर्नओवर जैसे कि हमारे पच्चीस एकड़ हैं, सॉरी पचहत्तर एकड़ का जो भूमि है, ये तो गन्ने के साथ में जो बाकी उसके साथ में दूसरी फसलें भी निकलती हैं, जैसे सरसों वगैरह, गेहूँ, ये सब चीज़ें हम सब का प्रोसेसिंग करते हैं। जैसे हमारे यहाँ पर नींबू और मिर्च वगैरह या कुछ सला मूली वगैरह ये होते हैं, उनका हम अचार भी बनाते हैं। और ये सब मिला करके तकरीबन करोड़ों रुपए का तो टर्नओवर हो ही जाता है।
तो चलते हैं, कुछ लोगों से भी बात करते हैं जो आज यहाँ पर अपने सामने गुड़ बनवा रहे हैं। हमारे साथ में इस समय वो लोग हैं जो सुनील जी के यहाँ गुड़ बनवाने के लिए पहुंचे हैं। उनसे बातचीत करते हैं कि आखिर गांव में इतना अंदर आके ही वो गुड़ क्यों बनवाते हैं। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम कुलदीप कुमार है जी।
कुलदीप जी, गुड़ बनवाने आए?
जी।
हम देख रहे थे आप बड़ा वीडियो बना रहे थे गुड़ जो बन रहा था उसका।
गुड़ जो एक्चुअल चीज़ देख रहे थे उसको यही वीडियो बना रहे थे जी।
अच्छा।
जो अपने अनुसार कुछ भी डलवा सकते हैं, मेवा डलवा सकते हैं और जो आपके किस तरह से ड्राई फ्रूट कुछ भी डलवा सकते हैं इसमें।
अच्छा, ये तो ये तो गांव में इतना अंदर आके यहाँ गुड़ बनवाने क्यों आप आते हो?
जैविक के जो ओरिजिनल जो गुड़ बनता है यहाँ पे बनता है, नहीं तो सब जगह क्या नाम जी केमिकल लगा के बनाया जाता है।
गुड़ बनवाने आए हो आप?
गुड़ लेने आए हैं जी हम खाने के लिए।
अच्छा, तो यहाँ तो और भी कोल्हू चल रहे थे, मैं आया देखा।
यहाँ पे बिना दवाई का गुड़ मिला जी, जैविक गुड़ है, इससे स्वास्थ्य में कोई दिक्कत नहीं आती खाने से।
सुनील जी, कोई आपके यहाँ गुड़ बनवाना चाहे तो या खरीदना चाहे तो कैसे संपर्क कर सकता है?
संपर्क करने के जो जो रास्ता है उत्तर प्रदेश Meerut का गांव भामौरी है और यहाँ पे वैदिक जैविक कृषि उद्योग के नाम से ये फर्म रजिस्टर्ड है। तो यहाँ पे गुड़ बनवाने के लिए आने के तो आना ही पड़ेगा, साथ में जो अगर ख़रीदना है तो ख़रीदने का हम ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों हम तरीके से करते हैं। अगर कोई डिमांड करता है वो हमें हमारे फ़ोन नंबर पे या जिसका मैं लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, जैसे कि seven eight three double zero five one five seven nine ये कॉन्टैक्ट नंबर है और ईमेल है Rana Jais zero four at the rate Gmail dot com. तो इन सब के माध्यम से डिमांड अपनी प्लेस कर सकते हैं और संपर्क कर सकते हैं और बनवा सकते हैं।
तो आज आपको हमने दिखाया कि किस तरह से ये चुकंदर वाला गुड़, ये आंवले का गुड़, ये गाजर का गुड़ तैयार होता है और खाने में बड़ा ही स्वादिष्ट है ये गुड़। पूरी तरह से सेहत के लिए भी बड़ा अच्छा है और सबसे बड़ी बात कि इसमें अलग-अलग श्रेणियां भी हैं। यहाँ पर आपको सेहत के लिए औषधीय वाला गुड़ भी, औषधि वाले जो गुड़ हैं वो भी मिल जाएंगे, फल वाले गुड़, सब्जी वाले गुड़, ड्राई फ्रूट वाले गुड़, ये तमाम तरीके के गुड़ मिलेंगे। और यही वजह है कि इस गांव से ये गुड़ जो है वो विदेशों तक जाता है और सुनील फौजी जी के यहाँ तीन हजार रुपए किलो तक का गुड़ भी तैयार हो चुका है। शैलेश अरोड़ा, Gaon Junction.
सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर Gaon Junction को फॉलो करें। व्हाट्सएप नंबर और जीमेल आईडी पर भी संपर्क साध सकते हैं।